साथियों, सादर प्रणाम, मैं हूँ गोपाल, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Uttarakhand Himalaya blog में। साथियों, आज मौसम थोड़ा खुल गया है, तीन चार दिन तक लगातार बारिश हुई है और आज सुबह जब हम उठे तो देखा कि मौसम थोड़ा साफ़ हो रखा है। वैसे तो आसमान में थोड़ा बहुत बादल हैं, लेकिन फ़िलहाल साफ़ है। हो सकता है शाम के टाइम बारिश हो, ये कहा नहीं जाता है, लेकिन बारिश हो रही है। तो आप बने रहिए तो मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पर कि आज बारिश के बाद मौसम कैसा है और यहाँ पर कितनी बारिश हुई है, वो सारा इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। ये देख सकते हैं साथियों, बारिश के बाद मौसम थोड़ा खुला खुला नज़र आ रहा है और ये सामने ये कोहरा भी लगा हुआ है और ये देख सकते हैं आसमान में बारीक और महीन बादल लगे हुए हैं और मौसम कुछ इस तरह का हो रखा है। सामने आप देख सकते हैं। और साथियों, दो तीन दिन से लगातार हमारे यहाँ बिजली भी नहीं है और बारिश की वजह से केबल के अंदर पानी घुस गया था और सारा जो हमारी केबल है, जो बिजली के खंभे से घर तक आती है, वो शायद डैमेज हो चुकी है। इस तरह से आप देख सकते हैं, ये बिजली की केबल है, ये देख सकते हैं आप, ये पूरी यहाँ पर टूट चुकी है और इस तरह से यहाँ पे आप देख सकते हैं इसको, ये पड़ी हुई है और बिजली न होने की वजह से फ़ोन भी पड़ोसियों के यहाँ चार्ज करने देना होता है। ये देख सकते हैं, ये मीटर है और ये सारी केबल यहाँ पर पड़ी हुई है। शायद आज बिजली वाले आएँगे तो फिर सही करेंगे। तो आजकल बड़ी समस्या हो रखी है लाइट की। तो इस तरह से पूरी केबल हमारी डैमेज हो चुकी है। तो साथियों, अब मैं अपने पॉली हाउस organic farm के अंदर आ चुका हूँ और यहाँ पर देखते हैं कि ये तीन चार दिन में जब यहाँ पर बारिश थी तो हमें यहाँ देखने का मौका नहीं मिला, तो अब हम यहाँ अंदर देख रहे हैं क्या स्थिति है जो यहाँ पर बोया था। तो आप बने रहिए और देखते रहिए। तो साथियों, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने जो राई वगैरह यहाँ पर बोई थी, ये काफ़ी बढ़ बढ़ चुकी है। दो तीन दिन में ये बहुत तेज़ी से इसमें बढ़वार हो रही है। ये आप देख सकते हैं बड़ी घने घने यहाँ पर उगे हुए हैं और अब हम इसको छांटने का काम करेंगे और यहाँ से फिर जो राई उखाड़ेंगे, जो घनी है, वो दूसरी जगह यहाँ से उसको लगाएंगे। तो आप देख सकते हैं ये बिल्कुल यहाँ पर कितने बड़े बड़े पत्ते हो चुके हैं।
काफ़ी घनी बो रखी है और अब हम इसको यहाँ से दूसरी जगह ट्रांसप्लांट कराएँ, करेंगे क्योंकि ये बहुत घनी हो चुकी है और यहाँ पर कुछ कुछ पौधे रखेंगे ताकि इनको बढ़ने में कोई दिक्कत न हो। ये देख सकते हैं वहाँ तक। और साथियों, इन तीन चार दिनों में हमारी बीन भी इस प्रकार हो गई है। आप देखिए, आप देख सकते हैं, बीन भी काफ़ी बढ़ चुकी हैं और अगले हफ़्ते तक शायद इनमें फ्लावरिंग और बारह चौदह दिन में इनमें पूरी बीन लगनी प्रारंभ हो जाएँगी। और हमारी मूलियाँ भी इतनी बढ़ चुकी हैं, ये देख सकते हैं आप। यहाँ पर ये और हमने जो पोली बैग में जो बीज बोए थे, वो भी उगना प्रारंभ हो गए हैं। ये देख सकते हैं आप, ये पोली बैग में थे, ये उगना शुरू हो गए हैं। और ये देख सकते हैं आप, ये देख सकते हैं, ये उगना शुरू हो गए हैं। और अब आपको लिए चलते हैं अगले उसमें। पौधों में काफ़ी बढ़ चुके हैं, हमारे पौधे काफ़ी बढ़ चुके हैं और ये फूल भी लगने प्रारंभ हो गए हैं। और गोभी तो काफ़ी बड़ी हो गई है, ये देख सकते हैं झाड़ झंकार। और अब गोभी लगना प्रारंभ हो जाएगी, ये पत्ते बंद होने शुरू हो जाएँगे तो फिर इनकी गोभी तैयार हो जाएगी। ये देख सकते हैं आप, यहाँ पर कितनी घनी, बहुत बड़े बड़े पत्ते हैं, ये देख सकते हैं आप। साथियों, जो टमाटर की पौध यहाँ पे हमने लगाई थी, वो भी काफ़ी बढ़ चुकी है और अगले पाँच सात दिनों में हम उसको फिर खेतों में लगाना प्रारंभ कर देंगे। तो आप देख सकते हैं कितनी ये पौध बढ़ चुकी है। तो साथियों, आप देख सकते हैं ये टमाटर की पौध है, ये देख सकते हैं काफ़ी बढ़ चुकी है। इस तरह से ये पूरे बेड में है, क्योंकि इसके बीच बीच में ये वीड्स भी उग चुका है, ये हटाना है। ये देख सकते हैं आप, वहाँ तक पूरे टमाटर हैं और ये तरह से हमारी मूलियाँ भी यहाँ पे तैयार हो चुकी हैं। और साथियों, मैंने जो कीवी के पौधे लगाए थे वो आप देख सकते हैं उनमें अच्छी तरह से बर्ड्स आनी प्रारंभ हो चुकी है। ये देख सकते हैं आप, ये बर्ड्स आनी इसमें प्रारंभ हो चुकी हैं। ये पोली बैग में मेरी लगा रखी हैं, ये देख सकते हैं उस कोने तक। और जो पोली बैग के बाहर लगा रखी है उनमें भी बर्ड्स आनी प्रारंभ हो चुकी हैं। ये देख सकते हैं आप, इस तरह से बर्ड्स आ रही हैं और हर पौधे में बर्ड्स आ रही है। ये देख सकते हैं आप, कुछ कुछ पौधे हैं जो ख़राब हो चुके हैं, बाकी आप देख सकते हैं, ये देख सकते हैं यहाँ पर कितनी सुंदर बर्ड्स आ रही हैं। इस तरह से हमारे गेंदे के फूल भी तैयार हो चुके हैं। ये देख सकते हैं हमारे गेंदे के फूल।
और इस तरह से हम यहाँ पर कर रहे हैं और आप देखते रहिए, आगे भी आपको दिखाते हैं। तो साथियों, ये हमारा खेत है, ये आप देख सकते हैं। ये पीछे जो दिखाई दे रहे हैं, ये जो हमने यहाँ पे मेड़बंदी कर रखी है, यहाँ पे पिछली बार भिंडी बोई थी तो भिंडी उगने में काफ़ी समय लगाती है और अब उगना यहाँ पे प्रारंभ करेंगी, क्योंकि यहाँ पे बारिश अच्छी तरह से हो चुकी है। और आप देख सकते हैं, आज हमने इन खेतों में काम करना था, लेकिन गीला इतना है, पूरे पैर ज़मीन में धंस रहे हैं। अभी आपको दिखा देते हैं। तो आप देखिए किस तरह कितनी बारिश हुई और कैसे खेत में पैर धंस रहे हैं। और इसके बाद जब धूप पड़ेगी, खेत सूखेंगे तो उसके बाद ही खेतों में बुआई का काम प्रारंभ होगा। तो साथियों, आप देख सकते हैं खेत कितना गीला है, ये पैर है और इसको देख सकते हैं आप, पूरा पैर, ये देखो पूरे पैर पूरे ज़मीन के अंदर धंस रहा है। ये देख सकते हैं आप, इतना गीला यहाँ पे हो रखा है। तो ज़मीन में काफ़ी पानी रिस चुका है और अब इसको सूखने में थोड़ा टाइम लगेगा। यदि दो चार धूप पड़ेंगी तो फिर खेत तैयार हो पाएगा, क्योंकि अभी तो यहाँ पर खेतों में जाना भी बड़ा मुश्किल हो रहा है। और सुबह सुबह फिर ये हमारी गाय के दर्शन भी हो गए हैं, खेतों में आ गई हैं, ये देख सकते हैं आप। तो साथियों, इस तरह से यहाँ पर बारिश हुई, काफ़ी बारिश हो चुकी है। सर्दियों में तो बारिश हुई नहीं, लेकिन अब बारिश हो रही है। चलो बारिश भी चाहिए थी, क्योंकि ज़मीन बिल्कुल सूख चुकी थी और पेड़ पौधे भी मुरझा रहे थे। तो इस बारिश से थोड़ा आस बन गई है। विशेषकर जो ज़मीन से जुड़े लोग हैं, उनके लिए ये खुशी का मौका है कि बारिश हो गई है और कुछ ना कुछ ज़मीन में बोएँगे तो कुछ ना कुछ निकलेगा। तो ये देख सकते हैं आप सुबह का नज़ारा इस तरह का। तो साथियों, आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर राय दें और वीडियो को शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। और फिर मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए सादर प्रणाम। जय उत्तराखंड, जय भारत।